जिस तरीके से खबर आ रही है उससे अनुमान लगाया जा सकता है कि salman khan को अब ना तो भगवान बचा सकते हैं, ना तो अल्लाह बचा सकते हैं, ना तो जीसस बचा सकते हैं और salman khan को अब मरने से कोई भी नहीं बचा सकता। और लॉरेंस बिश्नोई को जिस जिसने धमकी दी है, जो भी देशद्रोही है, उन सबको मरने से और लॉरेंस बिश्नोई के कहर से कोई नहीं बचा सकता। और ये बातें हम इसीलिए कह रहे हैं क्योंकि salman khan को मारने पहुंचे और salman khan के घर पर फायरिंग करने वाला लॉरेंस बिश्नोई गैंग का एक शूटर पकड़ा गया है और उसने अहम खुलासा किया है। उसने के द्वारा ये भी बताया जा रहा है कि लॉरेंस बिश्नोई ने कसम खा ली है कि मुनव्वर फारूकी को खत्म कर देगा, salman khan को खत्म कर देगा और उसने ऐसे ऐसे राज खोल दिए हैं जिसे अगर पप्पू यादव अगर सुन लेंगे तो पप्पू यादव भी डर के मारे उनकी भी हालत खराब हो सकती है, क्योंकि पप्पू यादव ने भी लॉरेंस बिश्नोई को धमकी दी थी। वहीं आपको जानकारी देते चले कि कनाडा के पिछवाड़े पर और कनाडा के पीएम के पिछवाड़े पर भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ऐसी लात मार दी है और लात मारने के बाद ये भी कह दिया है कि भाग बीएसडी के, यानी कि आप समझ सकते हैं कि इस तरीके से जिससे खालिस्तानियों के मंसूबे पर पानी फिर गया है। और आखिर नरेंद्र मोदी का ऐसा क्या मास्टर स्ट्रोक चला गया है कि जिसके बाद कनाडा की हालत पतली हो गई है, खालिस्तानियों को रोने पर मजबूर होना पड़ेगा। वहीं salman khan और मुनव्वर फारूकी के अब कितने दिन बचे हैं और कितने दिन ये लोग दुनिया में रहेंगे और आखिर शूटर ने क्या-क्या खुलासा किया है, कहां से पकड़ा गया है, ये तमाम बातें इस पाँच से आठ मिनट की रिपोर्ट में हम आपको बताने जा रहे हैं। नमस्कार, मैं prince kumar singh और आप देख रहे हैं Positive India. आप सबसे पहले ये जानना चाहते होंगे कि आखिर लॉरेंस बिश्नोई का ऐसा क्या उखाड़ लिया है salman khan ने कि लॉरेंस बिश्नोई उसके पीछे पड़ा हुआ है। आखिर मुनव्वर फारूकी ने ऐसी क्या गलती कर दी कि लॉरेंस बिश्नोई हाथ पैर डिटॉल साबुन से धोने के बाद इन लोगों के पीछे पड़ गया है। तो आपको हम बताने जा रहे हैं कि मुनव्वर फारूकी ने माता सीता का अपमान किया था, अपमानजनक टिप्पणी की थी और ऐसे लोग जो कि कटपिस कहे जाते हैं, ये लगातार सनातन धर्म का और हमारे देवी देवताओं का मजाक बनाते हैं, मजाक उड़ाते हैं। और ये कटपिस टाइप का जो व्यक्ति है मुनव्वर फारूकी, इसने ऐसा ही किया था और इसी के बाद इसके मौत का दिन भी तय कर दिया गया। salman khan ने क्या गलती की तो आपको बताते चले कि एक फिल्म आई थी हम साथ साथ हैं, और हम साथ साथ हैं की शूटिंग के दौरान salman khan ने काले हिरन का शिकार कर दिया था, काले हिरन को मार दिया था, जिससे लॉरेंस बिश्नोई नाराज बताया जाता है, क्योंकि बिश्नोई समाज पर्यावरण की रक्षा के लिए, जानवरों की रक्षा के लिए, पशुओं की रक्षा करने के लिए जाना जाता है। यहाँ तक कहा जाता है कि अगर शेरनी, अगर शेरनी का कोई बच्चा हुआ और शेरनी की मौत हो जाती है तो शेर के उस बच्चे को बिश्नोई समाज की महिलाएं अपनी छाती का दूध पिलाकर जिंदा रखती है। और ऐसा कई सारा वीडियो आपको सोशल मीडिया पर, गूगल पर मिल सकता है। और पर्यावरण की रक्षा में बिश्नोई समाज का अहम योगदान है, जिसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तक विश्व पटल पर, विश्व मंच पर कह चुके हैं। और आपको बताते चले कि salman khan को इसीलिए लॉरेंस बिश्नोई मारना चाहता है क्योंकि उसने काले हिरन का शिकार कर दिया था। लॉरेंस बिश्नोई ने अपने एक इंटरव्यू में ये भी कहा था कि salman khan अगर बिश्नोई समाज का कुल देवता का जो मुख्य मंदिर है, अगर वहां पर आकर माफी मांग लेता है तभी उसे माफ किया जा सकता है, वरना उसकी जान तो हम लेकर रहेंगे। यही दुश्मनी है। pappu yadav का एंगल कहाँ से आया तो आप सभी जानते हैं कि pappu yadav ने गीदड़ भभकी दी और उसके बाद pappu yadav की भी हालत खराब बताई जा रही है। अब मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार जो जानकारी आ रही है, दरअसल उसके अनुसार बताया जा रहा कि हरियाणा के पानीपत से लॉरेंस गैंग का एक शूटर सुक्खा पकड़ा गया है और उसे पकड़ने के लिए नवी मुंबई की पनवेल सिटी पुलिस और पानीपत पुलिस ने ज्वाइंट ऑपरेशन चलाया। वह एक होटल में छिपा हुआ था। उसने अपनी पहचान छुपाने के लिए अपनी मूछें और दाढ़ी भी बढ़ा ली थी और पुलिस की शुरुआती पूछताछ में शूटर ने बताया है कि वह लॉरेंस गैंग से काफ़ी समय से, सालों से जुड़ा हुआ है। जांच में यह भी सामने आया कि इस लड़के का कई गांव में नेटवर्क फैला हुआ है और इस नेटवर्क में सैकड़ों लड़के शामिल हैं। वहीं पुलिस के मुताबिक सुक्खा ने ही बॉलीवुड एक्टर salman khan के घर के बाहर फायरिंग करने वाले को हथियार मुहैया कराए थे। यानी कि salman khan के घर के बाहर जो फायरिंग हुई है उसमें इसी का हाथ था, इसी ने लड़कों को हथियार दिया था और लड़कों को salman khan के घर के बाहर फायरिंग करने के लिए भेजा था ताकि salman khan के अंदर दहशत पैदा की जा सके। वहीं बताया जा रहा कि दरअसल ये छः महीने से लगातार salman khan का रेकी कर रहा था और पुलिस के मुताबिक बताया जा रहा कि करीब छः महीने पहले salman khan के बांद्रा स्थित गैलेक्सी अपार्टमेंट की यह रेकी कर रहा था और रेकी के बाद ही इसने फायरिंग करवाया था। वहीं बताया जा रहा कि पानीपत के सेक्टर उनतीस थाना के प्रभारी सुभाष चंद्र ने बताया कि करीब दस बज के तीस मिनट पर मुंबई पुलिस थाने पहुंची थी, जहां पुलिस ने बताया कि लॉरेंस गैंग का शूटर जो मुंबई पुलिस का वांटेड है, थाना एरिया के एक होटल में छिपा हुआ है। शूटर को पकड़ने के लिए लोकल पुलिस की भी मदद ली गई, जिसके बाद मामला उच्च अधिकारियों के संज्ञान में लाया गया। अधिकारियों के दिशा निर्देश के बाद पानीपत पुलिस और मुंबई पुलिस की ज्वाइंट टीम ने नई अनाज मंडी कट के पास एक निजी होटल में दबिश दी, जहां रिसेप्शन पर पूछताछ की गई और शूटर के नाम से होटल में ठहरने के नाम की पुष्टि भी हुई। और सबसे बड़ी बात यह है कि होटल में ये जो शूटर है ये अपने ओरिजिनल नाम से ठहरा हुआ था। पुलिस जब होटल में पहुंची तो शूटर पूरी तरीके से नशे में धुत था और पहली बार देखने पर पुलिस रिकॉर्ड में फोटो से शूटर का मिलान ही नहीं हुआ। लेकिन जब देखा गया कि इसने दाढ़ी बढ़ा ली है और शूटर सुक्खा जो पकड़ा गया वो नशे की हालत में पकड़ा गया है, शराब की नशे की हालत में। बताया जा रहा कि काफ़ी तेज तर्रार दिमाग का व्यक्ति था, लेकिन शराब के नशे में अच्छे भले लोग भी पागल हो जाया करते हैं और शराब के नशे में रहने के कारण ही यह पुलिस की गिरफ्त में आ पाया, क्योंकि पुलिस को कब से इसकी तलाश थी लेकिन यह गिरफ्त में ही नहीं आ रहा था। बदमाश इस कदर नशे में धुत था कि वह अपना नाम भी नहीं बता पा रहा था। पुलिस के सवालों का वह गुनगुनाहट में जवाब दे रहा था। तलाशी के दौरान उसके पास से किसी भी तरह का हथियार बरामद नहीं हुआ है और शूटर की पहचान हरियाणा के पानीपत के रेल कला गांव निवासी सुखबीर उर्फ शेरा उर्फ सुक्खा के रूप में हुई है। वहीं बताया जा रहा कि लगातार जो है bishnoi गैंग मारने के लिए salman khan को तलाश रहा है और salman khan की सुरक्षा बढ़ा दी गई है। salman khan के परिवार वालों ने, उनके माता-पिता ने लोगों से, दोस्तों से अनुरोध किया है कि कोई भी salman khan से मिलने ना आए और salman khan डर के मारे किसी से मिल भी नहीं पा रहे हैं। वहीं आपको बताते चले कि कनाडा में खालिस्तानी आतंकवादी निज्जर को किसी ने मार गिराया था और मारने वाला का अब तक पता नहीं चल पाया है, लेकिन इसमें भी लॉरेंस बिश्नोई का नाम आया था। लॉरेंस बिश्नोई गैंग का हाथ इसमें बताया जा रहा था।
और इसी को लेकर कनाडा के पीएम जस्टिन ट्रूडो ने भारत पर एक गंभीर आरोप लगाए थे और उसने कहा था कि निज्जर को भारत सरकार ने मरवाया है। और आखिर ऐसा क्यों कहा गया, तो आप ये जान लीजिए कि कनाडा में खालिस्तानियों की संख्या ज़्यादा है। कनाडा के पीएम की अपनी पार्टी के पास पूर्ण बहुमत नहीं है और जिसके सपोर्ट के, जिसकी लाठी के भरोसे इनकी सरकार चल रही है, वह खालिस्तानी आतंकवादियों से जुड़ा हुआ है। और जस्टिन ट्रूडो की मजबूरी बन जाती है कि अपनी सरकार अगर बचानी है तो उस खालिस्तानी आतंकवादी का समर्थन करने का। वैसे निज्जर को भी वहां पर रेड लिस्ट में डाला गया था और एक खालिस्तानी आतंकवादी की जब कोई हत्या कर देता है, और आप यह जानकर हैरान हो जाएंगे कि पूरे देश दुनिया में जितने भी भारत के दुश्मन बैठे हुए हैं उन सबको कोई चुन चुन कर मार रहा है। और इसमें कहा जा रहा कि भारत की रॉ एजेंसी इन लोगों को मरवा रही है। और इसी में जस्टिन ट्रूडो ने भारत सरकार पर जब गंभीर आरोप लगा दिए तो भारत की मोदी सरकार ने मास्टर स्ट्रोक चला और अपने पांच राजनयिकों को तत्काल प्रभाव से कनाडा छोड़ने का आदेश जारी कर दिया और अपने पांच राजनयिकों को भारत बुला लिया। वहीं कनाडा के राजनयिकों के पिछवाड़े पर लात मारकर भारत से भागने का भी आदेश जारी कर दिया। और जस्टिन ट्रूडो हड़बड़ाया हुआ है क्योंकि उसकी सत्ता अब जाने वाली है, उसकी सत्ता कभी भी जा सकती है। अगले साल कनाडा में चुनाव भी है और चुनाव को लेकर एक देश से और एक मजबूत देश से जस्टिन ट्रूडो कनाडा का पीएम जिस तरीके से अपने रिश्ते खराब कर रहा है, अब तो रिश्ते इतने ज़्यादा खराब हो चुके हैं कि कनाडा का अगला बार कोई दूसरा भी पीएम बनता है तो भारत से रिश्ते सुधरने में काफ़ी समय लग जाएगा। और salman khan का तो लगता है कि अब अंत समय आ गया है, इस पर हमारी नज़र बनी हुई है और जैसे ही कोई भी नया अपडेट आएगा हम आप लोगों तक जरूर पहुंचाएंगे। जुड़े रहें हमारे साथ। जय हिंद, जय भारत।